ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम secondmonthpregnancy के दौरान लड़का होने के वो कौन से सटीक लक्षण दिखाई देते हैं जिससे कि आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं और ये अनुमान आपका बहुत हद तक बिल्कुल सही निकलेगा। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन पे भी देखिए ऑल पे सिलेक्ट करके क्लिक कर दें, जिससे जब भी मैं नई वीडियो डालती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। सबसे पहले लक्षण की बात करें तो दोस्तों, अगर आपका secondmonthpregnancy का चल रहा है और आपको देखिए सिर में रेगुलर दर्द बना ही रहता है, यानी आपके सिर में दर्द होता ही रहता है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। सेकंड लक्षण की बात करें तो दोस्तों, अगर secondmonthpregnancy के दौरान आपको बिल्कुल भी वोमिटिंग नहीं हो रही है, आपका वोमिटिंग का मन करता है लेकिन आपको वोमिटिंग नहीं हो रही है, तो ये साइन भी देखिए कहीं ना कहीं लड़का होने का माना जाता है और ये अधिकतर गर्भवती महिलाओं में बिल्कुल सही पाया गया है। नेक्स्ट लक्षण की बात करें तो दोस्तों, जैसे ही आप कंसीव करते हैं दूसरे तीसरे महीने से ही अगर आपका पेट दिखाई देने लगता है, यानी आपका पेट थोड़ा-थोड़ा बाहर की तरफ दिखाई दे रहा है, तो ये लक्षण भी देखिए कहीं ना कहीं लड़का होने का माना जाता है। अगले लक्षण की बात करें तो दोस्तों, अगर आपको secondmonthpregnancy में अगर आपको सीने में बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, आप कुछ भी खाते पीते हैं आपको कलेजे में जलन होता है, आपको मतलब गैस की प्रॉब्लम बनी हुई है, तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। नेक्स्ट लक्षण की बात करें तो दोस्तों, secondmonthpregnancy के दौरान अगर आपको बहुत ज़्यादा थकान महसूस हो रही है, आप बहुत ज़्यादा काम नहीं कर रहे हैं लेकिन फिर भी आपको थकान बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है, कमज़ोरी फील कर रहे हैं, तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। नेक्स्ट लक्षण की बात करें तो दोस्तों, अगर आपको pregnancy के सेकंड मंथ में बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, यानी आप ज़्यादा काम नहीं करते हैं फिर भी आपको नींद बहुत ज़्यादा आ रही है, तो ये baby boy होने का साइन माना जाता है। वहीं पर दोस्तों, जैसे जैसे आपकी pregnancy बढ़ती जाती है और आपकी नींद बहुत कम होती जाती है, यानी बार बार आपकी नींद डिस्टर्ब होती है, आप चैन की नींद नहीं सो पा रहे हैं, तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। नेक्स्ट लक्षण बहुत ही सटीक माना जाता है दोस्तों, ये 99% गर्भवती महिलाओं में बहुत ज़्यादा देखा गया है दोस्तों, वो है क्रेविंग होना। अगर आपको pregnancy के सेकंड मंथ से ही बहुत ज़्यादा मतलब फूड क्रेविंग हो रही है, जो चीज़ें आपको पहले मतलब पसंद थी लेकिन अब पसंद नहीं आ रही है, आप उनको नहीं खा पा रही हैं, और जो चीज़ें आपको पसंद नहीं थी वो चीज़ें आपको पसंद आ रही हैं, तो ये साइन में देखिए कहीं ना कहीं लड़का होने का माना जाता है। दोस्तों नॉर्मली ये सभी देखिए लक्षण वो हार्मोन अप डाउन होते रहते हैं उसकी वजह से होते हैं, लेकिन बहुत बार इसे देखिए लड़का लड़की से जोड़कर देखा जाता है और ये बहुत हद तक बिल्कुल सही भी पाए जाते हैं। तो दोस्तों इन लक्षणों से आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपने एक baby boy को कंसीव किया है, बेबी गर्ल को। दोस्तों वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।